Welcome students, class eighth के लिए आज हमने शानदार passage trick आपके लिए प्रिपेयर की है, क्योंकि आपके थ्री पैसेज आने जा रहे हैं और थर्टी मार्क्स के हैं, लेकिन हम छोटी छोटी गलतियों से उन थर्टी मार्क्स को खो देते हैं, क्योंकि पैसेज का हर स्टूडेंट ये सोचता है इनमें क्या पढ़ना है, ये तो हमारे वैसे ही मार्क्स आ जाते हैं, और इसी और कॉन्फिडेंस होने की वजह से उनके मार्क्स कट जाते हैं और गलतियां ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, छोटी छोटी होती है, लेकिन बस वो लाइन मिल गई, वर्ड मिल गया और आंसर लिख दिया। बस ये नहीं पता होता कि इसका आंसर आगे हो सकता है, पीछे हो सकता है, प्रोनाउंस भी चेंज करने पड़ते हैं और भी कई चीज़ें होती है। आइए समझते हैं। आपके सुनामी चैप्टर से हमने ये सीन पैसेज लिया है और ये क्वेश्चंस लिखे हैं, सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन गलतियां कहाँ करते हैं वो समझते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, वही क्वेश्चन पढ़ते हैं जैसा हम आपको अदर वीडियोस में बताया पैसेजेस की में। Who was Almas Javed, where did she live. अब यहाँ पर हर स्टूडेंट सोचेगा अलमस जावेद मिल गया और यहाँ पर वेयर did she live मिल गया, नहीं कहाँ रहती थी ये मिल गया, तो ऐसा हमें ढूंढना है। अब आदमी क्या करेगा, ये रहा Almas Javed, Almas Javed was ten years old और कहाँ रहती थी, बस वो सीधा क्या करेगा यहाँ तक आ जाएगा फुल स्टॉप तक, ठीक है, यहाँ तक आ जाएगा और यहाँ पर एक नंबर डाल देगा कि आंसर मिल गया, ठीक है। गलतियाँ कहाँ करते हैं, What was her father's business, उसके पिता का बिजनेस क्या था। अब यहाँ पर जो समझता है कि बिजनेस का मतलब व्यवसाय होता है, ये मिल गया हर फादर, और यहाँ पर ये इसी में इसको भी ले लिया, इसको भी ले लिया, भले ये पहले का आंसर था और दूसरे के आंसर के लिए ये लाइन थी, लेकिन हमने क्या किया, हम तो बस सीधा फुल स्टॉप तक ही रुकते हैं, बीच में रुकना ही नहीं है, और बस इसको ले लिया। अब यहाँ पर ये मिल गया। अब इसका आंसर कहाँ से लिखें, कहीं से भी लिख देंगे, वेयर से वेयर मिला देंगे, what was business, her father यहाँ से लिख देंगे, ये हर फादर से लिख देंगे या फिर वापस यहाँ से लिख देंगे, ये दूसरा लिख देंगे और यहाँ पर भी गलती कर देंगे क्योंकि फुल स्टॉप तो है नहीं, उनकी इच्छा के अनुसार लिख देंगे, यहाँ से लिख देंगे सी वॉज स्टूडेंट ज़्यादा करेंगे तो यहाँ से लिख देंगे, यहाँ से दूसरा लिख देंगे, ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, यहाँ तक लिख देंगे। Who was Almas mother, Almas की माँ क्या थी, कौन थी। अब यहाँ पर हर मदर से मदर मिल गया, ये मिल गया, और हर मदर्स रॉयलाज होम इन, और ये लिख दिया, ठीक है, ये थर्ड वाला लिख दिया, बस ऐसे ही लिखते हैं। फोर और देख लीजिए, where had Almas family gone to celebrate Christmas. अब यहाँ पर अलमस फैमिली मिल गया, सेलिब्रेट मिल गया, क्रिसमस मिल गया। ये देखिए द फैमिली, ये रहा द फैमिली हेड गोन, ये हेड गोन, ये देखिए हेड गोन मिल गया, सेलिब्रेट मिल गया, सेलिब्रेट मिल गया, ठीक है, और क्रिसमस तक ये मिल गया। और यहाँ पर लगा देंगे साहब, ये चार नंबर का मिल गया।
और पाँच नंबर के जो ये हैं मीनिंग वाले, इनमें भी तुक्का लगा देते हैं, ये होगा वो होगा, कहीं से भी जो मीनिंग उनकी समझ में आ जाता है उसको लगा देते हैं, फ्री रहे। और ये आपके टेन मार्क्स हैं, गए दस, एक आधा उसकी इच्छा अनुसार दे दे तो दे दे, नहीं तो दस। अब स्टूडेंट कहेगा बढ़िया लाइन मिला के आया था, सब कुछ करके आया था, फिर भी मेरे नंबर नहीं आए, मार्क्स नहीं आए, कहाँ कट गए, कहाँ कट गए, आपने कटवा दिए मार्क्स तो पूरे, क्योंकि आपको तो लाइन मिल गई, शब्द मिल गया, आपने लगा दिया बस, और सारे आंसर गलत हो गए। अब क्यों गलत हुई आइए देखते हैं। जब हम कॉपी चेक करते हैं तब अब बड़ा दुख होता है कि बच्चा इतना ज़्यादा जल्दबाजी में था कि इसके बिल्कुल पास में आंसर था, लेकिन वहाँ तक वो गया ही नहीं। क्यों? क्योंकि लाइन मिल गया, शब्द मिल गया और आंसर लगा दिया और पिक्चर खत्म हो गई, वहीं पर मार्क्स खत्म। आइए देखते हैं गलती कहाँ पर होती है। ये आंसर हमने लगाए। पहला question, who was Almas Javed, where did she live. अब यहाँ पर देखिए पूछ क्या रहा है, इतना तो हर बच्चे को पता है कि हु का मतलब कौन होता है, मान लीजिए ये भी नहीं पता, ये तो पता है अलमस जावेद, और वो छोटी कक्षा से हम जब मौखिक परीक्षा लेते हैं तो पूछते हैं where do you live, in which class do you read, तो वेयर का मतलब कहाँ, लिव का मतलब रहती थी। अब आपको क्या करना है, आंसर लिखना है who was. ये जो हु है, ये who was Almas Javed, आपको क्या करना है, Almas Javed was ten years old. एक तो ये लाइन आपको लिखनी है, मैं हटा रहा हूँ इसको, एक तो ये लाइन आपको लिखनी है, ये वाली अंडरलाइन कर रहा हूँ मैं, Almas Javed was ten years old. ठीक है, ये सब गलत थे जो मैंने लगाए थे, ये गलत थे, इसलिए इनको हटा रहे हैं अपन। Almas Javed was ten years old. एक और पूछ रहे हैं वो कहाँ रहती थी, अब रहती थी तो कहाँ रहती थी, तो स्थान पूछेगा वो कहाँ रहती थी। आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, वो एक स्टूडेंट थी Carmel convent in Port Blair, यानी पोर्ट ब्लेयर स्थान पूछा है उसने, कहाँ रहती थी, पोर्ट ब्लेयर में। कहाँ रहती थी, पोर्ट ब्लेयर में। वेयर did she live, तो हमें क्या करना है, इतना सा ध्यान में रखना है कि ये जो प्रश्न पूछ रहा है वेयर did, इसको हटाना है। पास्ट सिंपल का है डिड हर बच्चे को पता है, और लिव का क्या करेंगे, जब इसको हटाएंगे तो सेकंड फॉर्म शी लिव्ड, और ये रहा आपका आंसर इन पोर्ट ब्लेयर, स्थान लिखना है, she lived in Port Blair, ये आपको स्थान लिखना है कि वो पोर्ट ब्लेयर में रहती थी। ये फुल स्टॉप, ये है आपका सही आंसर। इसमें देगा वो आपके टू मार्क्स, नहीं देगा नहीं तो। Number two, what was her father's business, उसके पिता का बिजनेस क्या था, व्यवसाय क्या था। अब सबको पेट्रोल पंप नजर आ रहा है, लेकिन आप आंसर में क्या लिख रहे हो, जावेद अलमस दस साल की थी, वो एक स्टूडेंट थी, और पूछ क्या रहा है, स्टूडेंट थी पोर्ट ब्लेयर में जहां उसके पिता का पेट्रोल पंप था, उस-, वो तो पूछ रहे हैं उनका बिजनेस क्या था। उनका बिजनेस आपको लिखना है, वॉट हटा देना पूरा ही। हर फादर्स बिजनेस, ये जो डब, ये जो सहायक क्रिया है इसको बाद में लिखते हैं फुल स्टॉप हटाकर। हर फादर्स बिजनेस वॉज क्या था, He had a petrol pump, या फिर आप ये भी लिख सकते हो her father had a petrol pump. आप सीधा यहाँ से भी लिख सकते हो her father had a petrol pump, उसके पिता के एक पेट्रोल पंप था। या ऐसे लिखो तो her father's business was that था कि was that he had a petrol pump, ये आप यहाँ पर ऐसा लिख सकते हो, her father's business was that था कि he had a petrol pump, उनका पेट्रोल पंप था। Number 3, who was Almas mother, Almas की माँ कौन थी? अब आपने यहाँ पर देखिए Almas mother Raila home was in Non Cowrie Island. आपने प्रश्न क्या पूछा, उसकी माँ कौन थी? अब अलमस मदर मिल गया, हर मदर रायला मदर से मदर मिल गया। पूछ रहा है माँ कौन थी और आप कह रहे हैं उसकी माँ का घर नॉन काउरी आइलैंड में था। ये थोड़ी पूछ रहा है उसकी माँ का घर कहाँ था, माँ कौन थी पूछ रहा है, आप घर बता रहे हो, कहाँ से मार्क्स देगा वो, नंबर तो कटेंगे पक्का। तो फिर प्रश्न तो देखो हु, यहाँ पर ध्यान दीजिए डब्ल्यू एच वर्ड पर, हु उसकी माँ कौन थी, बस नाम पूछ रहा है, तो नाम पूछ रहा है तो इस हु को हटा दो, क्या करो, हु को हटा दो। ये कौन थी उसकी माँ का, माँ का नाम लिख दो, प्रश्नवाचक चिन्ह हटाओ, फुल स्टॉप लगाओ, माँ का नाम क्या था, राइला। तो यहाँ पर आप क्या करें, हु की जगह नाम लिख दें राइला। ये हमने क्या किया, राइला नाम लिख दिया, ये राइला वॉज अलमस मदर, या फिर अलमस मदर वॉज राइला, या फिर डब्ल्यू एच वर्ड ये वॉज, इसको पीछे भी ला सकते हो आप, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये वॉज यहाँ ले आओ, यहाँ पर Raila's mother, sorry Almas mother was, ये राइला यहाँ लिख दो, वॉज राइला, ऐसे भी लिख सकते हो, अलमस मदर वॉज राइला, ऐसे भी लिख सकते हो। दोनों तरीके हो गए। प्रश्न का आंसर टू द पॉइंट देना है, इधर उधर का कचरे के चक्कर में क्या होता है, एग्जामिनर का माइंड खराब हो जाता है। Number 4, where had Almas family had gone to celebrate Christmas. अब ये फोर में फोर मिल गया, द फैमिली, फैमिली मिल गया, गोन, गोन मिल गया, सेलिब्रेट क्रिसमस मिल गया, ठीक है, 4 नंबर लगा भी दिया, आंसर गलत हो गया। अब गलत क्यों हुआ जब सारा मिल गया तो? सारा मिल गया, गलत इसलिए हुआ कि वो आपने, उसने पूछा कि वो क्रिसमस मनाने कहाँ गए, और आपने उत्तर दिया उसका परिवार क्रिसमस मनाने वहां गया, वहां गया, कहाँ गया, वहां गया, वहां कहाँ, स्थान नहीं बताया आपने, बस आपने कहाँ गया तो वहां गया, वहां गया का आंसर का आपको मार्क्स कौन देगा, वहां गया, स्थान बताओ कहाँ गया। इसके लिए आपको ये देर आया है, ये है प्रोनाउन, ये किसके लिए आया है, इसके पहले जरूर कोई स्थान आया होगा, आगे या पीछे, अब जरूर पहले आया होगा तभी तो देर आया। तो फिर आप वहां देखिए, ये जो देर है इस देर की जगह आपको स्थान लिखना है, और स्थान क्या है, उसकी माँ का घर कहाँ था, ये।
नॉन काउरी आइलैंड में यहाँ था। यानी ये जो देर है, इस देर की जगह आपको स्थान की जगह यानी सर्वनाम की जगह संज्ञा लिखनी पड़ेगी। आपको क्या करना पड़ेगा, इसका जब आंसर बनाओगे where had Almas family gone to celebrate Christmas, तो आपको ये वेयर हटा दीजिए और ये भी हटा दीजिए, अलमस फैमिली ये हेल्पिंग वर्ब यहाँ लगा दीजिए। The Almas sorry Almas family had gone to celebrate Christmas, कहाँ गए थे क्रिसमस मनाने, कहाँ गए थे? नॉन काउरी आइलैंड। या फिर आपको ये चेंज करना नहीं आता, टेंस वगैरह चेंज करना नहीं आता कि हम तो लाइन से ही लिखेंगे, लाइन से लिखोगे तो फिर इस देर है, इस देर की जगह पर आपको क्या करना है, इस देर की जगह पर आपको क्या करना है, नॉन काउरी आइलैंड लिखना है। यानी आप आंसर लिखोगे तब आपका आंसर बनेगा ये the family had gone, there की जगह क्या लिखोगे, Non Cowrie Island to celebrate Christmas, तब आपका आंसर सही होगा। अब आते हैं जहां पर सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है मीनिंग सर्च करने की, क्योंकि ये काम सबसे टफ होता है, स्टूडेंट्स इसमें ज़्यादा से ज़्यादा तुक्का लगा देते हैं, सही होगा तो जाएगा नहीं तो गलत हो जाएगा, ज़्यादातर गलत ही होता है। आइए देखते हैं, सबसे पहले एक बार समझें कि इसमें वर्ड हमारे कितने समझ में आए। अ पीस ऑफ अर्थ, अर्थ सब जानते हैं, पृथ्वी, पीस यानी टुकड़ा, सराउंडेड बाय वाटर, चारों तरफ जिसके पानी हो। अब जहाँ एक पृथ्वी का ऐसा भाग जहाँ चारों तरफ पानी हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, टापू, द्वीप बोलते हैं। अब आपको पता है टापू और द्वीप को यहाँ पर सर्च करना है। आइए देखते हैं कहीं आया है क्या ऐसा स्थान। अलमस जावेद के वाले में लाइन पे चलेंगे, पोर्ट ब्लेयर गए थे, उसके पिता के पेट्रोल पंप था, उसकी माँ का घर था इन नॉन काउरी आइलैंड, ये आइलैंड दिया हुआ है। अब लैंड से अर्थ ऐसे पता लगेगा आपको, कैसे तुक्का भी लगाओ तो थोड़ा दिमाग लगा के लगाओ। अर्थ, अर्थ का दूसरा भाग क्या होता है, लैंड, लैंड यानी भी धरती होती है, मदर लैंड कहते हैं मातृभाषा, मातृभूमि को। तो पृथ्वी तो मिल गया ना, मैं पृथ्वी मिल गया, बस इतना, इतना सा दिमाग लगा लीजिए बस। अर्थ, पृथ्वी और लैंड यानी भी पृथ्वी, ये आसपास मिल रहा है। तो ऐसे जब तुक्का भी लगाओ तो बिल्कुल सही बैठेगा आपका। तो ये आपके पांचवे का फर्स्ट ये हो गया, पांचवे का फर्स्ट हो गया। Number two, group consisting of parents and their children. Group सब जानते हैं, ग्रुप आप अपन हर बच्चा जानता है, ग्रुप में वो उसके ग्रुप में यानी एक ग्रुप समूह। कंसिस्टिंग ऑफ का मीनिंग नहीं आया, मान लो ये भूल गए, नहीं आया, पर ग्रुप सबको आ गया, ये सबको आ गया। पेरेंट्स माँ बाप तो सब जानते हैं और चिल्ड्रन भी जानते हैं, यानी कि माँ बाप बच्चों का ग्रुप, जिसमें माँ हो बाप हो चिल्ड्रन हो बच्चे हो, उनका एक ग्रुप। ग्रुप को क्या कहेंगे, आइए चलते हैं, माँ बाप सब रहे, सबको पता होगा इतना सा तो। ये यहाँ पर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? फैमिली, परिवार, जिसमें माता पिता बच्चे रहते हैं, वो ग्रुप क्या कहलाता है? परिवार कहलाता है। तो इसका आंसर हमारे क्या मिल गया? ये फैमिली मिल गया। तो इस प्रकार अब आप देखिए, ज़्यादा कुछ नहीं किया, लाइन का लाइन ही लिखा, लेकिन अच्छे से लिख दिया। जल्दबाजी खराब होती है, अंक कट जाते हैं। थोड़ी तसल्ली के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, जितना हो सके डेस्क वर्क से, पासबुक से, बुक से, कहीं से भी कीजिए, प्लीज़ प्रैक्टिस कीजिए। ये थर्टी मार्क्स आपके ज़रूर आ जाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है। और अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत है, परेशानी है, कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं जितना हो सकेगा आप लोगों के लिए हेल्प करूंगा और वीडियोज बनाऊंगा। आपको मुझे थर्टी मार्क्स दिलवाने हैं स्टूडेंट्स। वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर कीजिए और अपने चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स। Thank you.